Hello friends, welcome to my channel Crazy Knowledge with Sandeepan Maurya. तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम सभी लोग जानेंगे प्रदूषण किसे कहते हैं, प्रदूषण के प्रकार, प्रदूषण के कारण, प्रभाव, रोकथाम और प्रदूषण को इंग्लिश में पोल्यूशन कहते हैं। प्रदूषण के मुख्य रूप से चार प्रकार होते हैं। जो पहला है वायु प्रदूषण, जल प्रदूषण, मृदा प्रदूषण और ध्वनि प्रदूषण। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम सभी लोग प्रदूषण की पूरी जानकारी आज के इस वीडियो में जानेंगे। तो फ्रेंड, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए हम सभी लोग सबसे पहले जानते हैं प्रदूषण क्या है या प्रदूषण किसे कहते हैं। प्रकृति में मौजूद विभिन्न प्रकार की शुद्ध पदार्थ में जब किसी तरह का बेकार अवांछनीय पदार्थ मिलकर उसे भी अशुद्ध बना देता है, जो किसी भी जीवों के उपयोग के लायक नहीं रहता है। यदि ऐसे पदार्थों को मनुष्य या कोई अन्य जीव ग्रहण करते हैं तो कई प्रकार के बीमारियों से ग्रसित हो जाते हैं। ऐसी ऐसी क्रिया प्रकृति में लगातार हो रहा है, जिसे पोल्यूशन या प्रदूषण कहा जाता है। यह एक गंभीर समस्या बन चुका है। जो प्रदूषण है जो प्रदूषण है वो बहुत ही ज़्यादा गंभीर समस्या बन चुका है। यह सिर्फ हमारे देश की नहीं बल्कि एक अंतर्राष्ट्रीय समस्या है। जो प्रदूषण है ये हमारे देश भारत की ही नहीं बल्कि पूरे पृथ्वी, पूरे अंतर्राष्ट्रीय समस्या है, जिसकी चपेट में सभी जीव जंतु और निर्जीव पदार्थ भी आ चुके हैं। प्रदूषण का शाब्दिक अर्थ है प्रकृति के संतुलन में गड़बड़ी होना। मानव जीवन के लिए प्रदूषण बहुत ही खतरनाक है। दुनिया भर में प्रदूषण ने विभिन्न प्रकार की बीमारियाँ फैलाई हैं। देश में प्रदूषण काफ़ी तेज़ी से बढ़ता जा रहा है। इसे रोकना बहुत ज़रूरी है। यदि इसे रोका नहीं गया तो पूरी पृथ्वी ही समाप्त हो जाएगी। अगर प्रदूषण को रोका नहीं जाएगा तो पूरी पृथ्वी क्या हो जाएगी, समाप्त हो जाएगी, यानी कि ख़त्म हो जाएगी। प्रदूषण रोकने के लिए हर साल सरकार द्वारा नियम कानून बनाए जाते हैं। प्रदूषण को रोकने के लिए हर साल सरकार जो है नियम बनाते हैं, फिर भी इसे फिर भी इसे रोका नहीं जा रहा है, फिर भी प्रदूषण को रोका नहीं जा रहा है। इसका मुख्य कारण स्वयं जनता है। इसका मुख्य कारण हम सभी लोग हैं। अगर हम सभी लोग चाहें तो प्रदूषण को रोक सकते हैं। इसे रोकने के लिए इसे रोकने के लिए हमें ज़रूरी कदम उठाने की आवश्यकता है। वनों की अंधाधुंध कटाई भी प्रदूषण के मुख्य कारणों में शामिल है। वनों को बहुत ज़्यादा, बहुत सारे लोग होते हैं जो हरे पेड़ पौधों को काटते हैं, तो उसको बंद करना होगा और ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ हमें लगाने होंगे।
या हमारे पूरे पारिस्थितिक तंत्र को प्रभावित करता है। प्रदूषण मुख्यतः चार प्रकार के होते हैं। पहला है जल प्रदूषण, दूसरा है वायु प्रदूषण, तीसरा है ध्वनि प्रदूषण, चौथा है मृदा प्रदूषण। तो आइए हम सभी लोग सबसे पहले जानेंगे जल प्रदूषण किसे कहते हैं, वाटर पोल्यूशन। जल प्रदूषण के कारण हानिकारक पदार्थ जैसे व्यर्थ और वाहित मूल नगरों का गंदा पानी, कारखानों से निकलने वाला गंदगी आदि का नदी, झील, महासागरों या पानी के अन्य स्रोतों में मिल जाने से जल प्रदूषण होता है। इसे ही जल प्रदूषण कहते हैं। जैसे देखिए, कारखानों से निकलने वाला गंदगी, जो कारखाने होते हैं बड़े-बड़े, उससे निकलने वाली गंदगी और जो मतलब घरों की गंदगियाँ होती है, ये सब जाके झील, महासागरों या पानी के अन्य स्रोतों में मिल जाता है, तो इससे जो है जल प्रदूषित होता है, तो इसे ही जल प्रदूषण कहते हैं। अब आइए जानते हैं वायु प्रदूषण क्या है। मानव एवं मानव एवं अन्य जीवधारियों के जीवन के लिए स्वच्छ वायु आवश्यक है, जो वायुमंडल से प्राप्त होती है। वायुमंडल में पाई जाने वाली गैसें निश्चित मात्रा एवं अनुपात में होती हैं। जब किन्हीं कारणों से इनकी मात्रा एवं अनुपात में परिवर्तन होता है तो इसे वायु प्रदूषण कहते हैं, यानी कि एयर पोल्यूशन। इसमें विभिन्न प्रकार की गैसें, कार्बन के कण, धुआं, खनिजों के कण आदि सम्मिलित हैं। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने वायु प्रदूषण को निम्नलिखित प्रकार से परिभाषित किया है। वायु प्रदूषण एक ऐसी परिस्थिति है जिसमें बाह्य वायुमंडल में ऐसे पदार्थ एकत्रित हो जाते हैं जो मनुष्य एवं उनके पर्यावरण के लिए हानिकारक होते हैं। वातावरण पर वायु प्रदूषण का प्रभाव। पहला है, वायु प्रदूषण के कारण सामान्य तापमान में भी वृद्धि हो गई है और पिछले दस सालों से सर्दियां लगातार घटती ही जा रही हैं। दूसरा है, वातावरण में ग्रीन हाउस गैसों के कारण ओजोन परत भी घटती जा रही है, जिससे तापमान में वृद्धि हो रही है। तीसरा है, वातावरण में मौजूद प्रदूषकों के कारण मानव स्वास्थ्य पर भी गंभीर असर पड़ता है और प्रदूषण के कारण लोगों को स्वास्थ्य संबंधित बीमारियां भी हो रही हैं। दूषित हवा में जाने से सांस लेने में परेशानी, सीने में जकड़न जकड़न, आँखों में जलन आदि जैसी समस्याएं होती हैं। वायु प्रदूषण से बचाव के उपाय।
पहला है, निजी वाहनों की जगह सार्वजनिक वाहनों का इस्तेमाल करें, क्योंकि सड़क पर जितनी कम गाड़ियाँ रहेंगी उतना कम प्रदूषण भी होगा। अपने बच्चों को निजी वाहन से स्कूल छोड़ने की जगह उन्हें स्कूल बस में जाने के लिए प्रोत्साहित करें। जहाँ तक मुमकिन हो खुद भी ऑफिस जाने के लिए सार्वजनिक वाहनों का इस्तेमाल करें। आप साइकिल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि साइकिल से पर्यावरण को नुकसान भी नहीं होता है और आप आपका स्वास्थ्य भी ठीक रहेगा। दूसरा है, हमारी दैनिक ज़रूरतों को पूरा करने के लिए करने के लिए इस्तेमाल होने वाली बिजली उत्पन्न करने के लिए जीवाश्म ईंधन का उपयोग किया जाता है और इससे निकलने वाला धुआँ हमारे वातावरण के लिए बेहद खतरनाक होता है। इस तरह के प्रदूषण से बचने के लिए आपको सौर ऊर्जा का इस्तेमाल करना चाहिए, जिससे आपके पैसे भी बचेंगे और पर्यावरण को नुकसान भी नहीं होगा। तीसरा है, घरों में सोलर पैनल लगवाने के साथ साथ आप सौर ऊर्जा पर चलने वाले वाहनों का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसमें डीजल या पेट्रोल की भी ज़रूरत नहीं होती है और सौर ऊर्जा पर चलने वाले वाहनों से दूषित गैस उत्पन्न की भी समस्या नहीं होती है और पर्यावरण के लिए साइकिल के बाद सोलर वाहन वाहन ही सबसे ज़्यादा फ़ायदेमंद है। अब आइए जानते हैं ध्वनि प्रदूषण किसे कहते हैं। जो कुछ हम अपने कानों द्वारा सुनते हैं ध्वनि कहलाते हैं। जो कुछ हम अपने कानों द्वारा सुनते हैं, जैसे कोई बात करता है उसको सुने तो उसे ही ध्वनि कहते हैं। या कहीं पर सड़कों पर गाड़ियाँ चलती रहती हैं, उसके उसको सुनने की आवाज़, तो ये सब क्या होते हैं, ये सब ध्वनि कहलाते हैं। दैनिक जीवन में हम भिन्न भिन्न प्रकार की ध्वनियाँ सुनते हैं। जैसे उदाहरण में है वाहनों के हॉर्न, रेलगाड़ी के चलने की आवाज़, वायुयानों की आवाज़, जनरेटर के घर घर करने की आवाज़, पटाखों की आवाज़, शादी विवाह में डीजे की आवाज़, पंखों की आवाज़ आदि सभी ध्वनि प्रदूषण के मुख्य उदाहरण हैं। इन सभी प्रकार इन सभी प्रकार के शोर या आवाज़ को ही ध्वनि प्रदूषण कहते हैं। ये सब जो मतलब जितने भी होते हैं, वाहनों के हॉर्न की आवाज़, रेलगाड़ी के चलने की आवाज़ या वायुयानों की आवाज़, पंखों की आवाज़, जनरेटर के घर घर करने की घरघराने की आवाज़, तो ये सब जितने भी होते हैं ये सब ध्वनि प्रदूषण में आते हैं।
अब आइए जानते हैं मृदा प्रदूषण किसे कहते हैं। विभिन्न मानवीय गतिविधियों या भूमि के दुरुपयोग से मिट्टी की भौतिक, रासायनिक और जैविक स्थितियों में परिवर्तन, जिसके कारण मिट्टी की गुणवत्ता और उर्वरकता का ह्रास होता है, मृदा प्रदूषण कहलाता है। मृदा प्रदूषण के कारण। मृदा प्रदूषण के निम्नलिखित कारण है। पहला है औद्योगिक इकाइयों, खानों और खानों द्वारा उत्पन्न ठोस अपशिष्ट का निर्वाहन निर्वाहन। भवनों, सड़कों आदि के निर्माण में ठोस अपशिष्ट का निर्वहन। कागज और चीनी कागज और चीनी मिलों से निकलने वाली सामग्री का निपटान जो मिट्टी द्वारा अवशोषित नहीं होती है। प्लास्टिक की थैलियों का अत्यंत उपयोग जिन्हें ज़मीन में दबाने से नहीं गलती। जो प्लास्टिक पन्नियाँ होती हैं ये अगर मिट्टी में पड़ जाती है तो नहीं गलती है, तो ये भी मृदा प्रदूषण के कारण हैं। कीटनाशकों और कृत्रिम उर्वरकों द्वारा प्रदूषण मिट्टी में जमा होने के कारण ये धीरे धीरे बढ़ते हैं, जिससे सूक्ष्म जीवों का विनाश होता है और मिट्टी के तापमान में वृद्धि के कारण मिट्टी की गुणवत्ता नष्ट होने लगती है। घरेलू और औद्योगिक संस्थानों से अपशिष्ट पदार्थ जैसे सीसा, तांबा, पारा, प्लास्टिक, कागज़ आदि मिट्टी में मिल जाते हैं और इसे प्रदूषित कर देते हैं। वनों के कटाई से मृदा प्रदूषण। जिन क्षेत्रों में बड़े पैमाने पर वनों को नष्ट किया जा नष्ट किया गया है वहाँ की वहाँ की मिट्टी के जैविक गुण लुप्त होते जा रहे हैं। मृदा प्रदूषण को रोकने के उपाय। अब आइए जानते हैं कि मृदा प्रदूषण को कैसे रोका जा सकता है। फलों पर जहरीली दवाओं के छिड़काव पर रोक लगाई जाए। गाँवों और कस्बों में सीवेज और गंदगी जमा करने के लिए उचित स्थान होने चाहिए। कृषि भूमि में कृत्रिम खाद के स्थान पर परंपरागत खाद का प्रयोग करना चाहिए। वनों के विनाश पर रोक लगानी चाहिए। साथ ही वृक्षारोपण को प्रोत्साहित कर मृदा निर्माण प्रक्रिया में आ रहे गतिरोध को दूर करना चाहिए। खेतों में पानी की निकासी की समुचित व्यवस्था होनी चाहिए। नहरों व नलों को पक्का किया जाए। नहरों का निर्माण करते समय पारिस्थितिक कारकों को ध्यान में रखना, रखा जाना चाहिए। तो फ्रेंड्स, अगर आप सभी को वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं कोई और नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।